Hello Friends, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि जो मैं चैप्टर पढ़ा रही थी भारतीय कला एवं कलागत तत्व, ये चैप्टर अब आप लोग का कंप्लीट हो चुका है। और जो आज की वीडियो में है वो है इसी चैप्टर से रिलेटेड जो क्वेश्चंस आंसर मैंने आप लोग को पढ़ाए हैं उससे रिलेटेड आज आप लोग का टेस्ट है। फिफ्टी क्वेश्चंस रहेंगे इसमें, जिसमें सिर्फ मैं क्वेश्चंस बोलूँगी, आंसर आपको खुद करना है और आपको खुद देखना है कि आप कितना आंसर कर पा रहे हैं। इससे ये आप आइडिया लगेगा कि हाँ आप एक्चुअल में कितना पढ़ रहे हो, ठीक है। तो आप कितना आ, कितना सारा क्वेश्चन कर पाते हैं। और यहाँ पे बता दूँ फ्रेंड्स कि जितना भी ये क्वेश्चंस मैंने आ, आप लोग के लिए बनाया है टेस्ट, ये सारे के सारे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इससे ऑलरेडी एग्ज़ाम में आ चुके हैं, सारे ही बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सारा ही आप करें और सारा लर्न भी कर ले। और साथ में ये बता दूं कि जो इसका आंसर है, आंसर शीट है जो आपको मिलेगा वो वन वीक बाद मिलेगा, ठीक है। तो फिलहाल आपको इसका आंसर खुद से करना है और खुद से आपको आइडिया लगाना है कि आप कितना पढ़ रहे हो। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला नंबर है, भारतीय कला एवं स्वर्ण काल किसे माना जाता है। नेक्स्ट है, वेदों की रचना किस भाषा में हुई थी। थर्ड नंबर पे आते हैं, उटकट तकनीक कौन सी कला के अंतर्गत आता है। तो उटकट का मैंने आपको पहले थोड़ा डिटेलिंग में भी बता रखा है, अगर आपने मेरा प्रीवियस वीडियो देखा है तो। नेक्स्ट आते हैं फोर्थ नंबर, प्रकाश में उपस्थित रंगों को हम किसके द्वारा देखते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं फाइव नंबर, अलंकारिक आलेखन की रेखाओं से क्या बनाए जाते हैं। नेक्स्ट आते हैं सिक्स नंबर, बाटिक किसमें प्रयोग होता है। नेक्स्ट सेवन नंबर, कामसूत्र के रचयिता कौन है। आते एट नंबर पे, रौद्र रस का रंग क्या है, ठीक है। और रस के बारे में भी बताया मैंने सारा, नौ रस होते हैं। तो इसमें रौद्र रस का रंग पूछा जा रहा है कि रंग क्या है, और मैंने रंग, भेद और भाव तीनों बताया है। नेक्स्ट आते हैं नाइन नंबर, कागज के कतरनों से बनाए जाने वाले चित्र को क्या कहते हैं, ठीक है, कागज के छोटे छोटे टुकड़ों से बनाए जाने वाले चित्र। नेक्स्ट आते हैं टेन नंबर, शीतल प्रभाव उत्पन्न करने वाले वर्ण कौन से होते हैं। वर्ण मतलब रंग, ठीक है, कौन से रंग होते हैं जो शीतल प्रभाव उत्पन्न करता है। नेक्स्ट आते हैं इलेवन नंबर, उत्कीर्ण छाया चित्र को क्या कहते हैं। नेक्स्ट ट्वेल्व नंबर, भारतीय चित्रकला के छह अंगों की व्याख्या, ठीक है, किस प्रसिद्ध ग्रंथ में हुई थी।
नेक्स्ट है थर्टी नंबर, वास पेंटिंग की शुरुआत किसने की थी? नेक्स्ट फोर्टीन नंबर, शीघ्रता से किया गया लेखांकन या चित्रण क्या कहलाता है? नेक्स्ट फिफ्टीन नंबर, किसके द्वारा स्क्रीन पेंटिंग की छपाई की जाती है? नेक्स्ट सिक्सटीन नंबर, वात्स्यायन में कामसूत्र की कितनी कलाओं का वर्णन है? नेक्स्ट आते हैं सेवेंटीन नंबर, नीला रंग का पूरक अथवा विरोधी रंग क्या है? मतलब उल्टा रंग क्या है नीला का, अपोजिट रंग पूछ रहा है। नेक्स्ट है एटीन नंबर, तत्व का नाम बताइए जिसके अभाव से चित्र रचना असंभव है। ठीक है, वो क्या तत्व है जो ना रहे तो उससे चित्र रचना जो है वो असंभव है, हो नहीं सकता। नेक्स्ट नाइनटीन नंबर, नाट्य शास्त्र में भरत मुनि ने कितने भागों का वर्णन किया था? सॉरी, यहाँ पे होगा कितने रसों का वर्णन किया था, भागों नहीं होगा। नाट्य शास्त्र में भरत मुनि ने कितने रसों का वर्णन किया है। नेक्स्ट आते हैं ट्वेंटी नंबर, सर्वप्रथम किसने नाट्य शास्त्र में आठ रसों का वर्णन किया है? नेक्स्ट ट्वेंटी वन नंबर, भारतीय चित्रकला में रंग के साथ किसका महत्व है? नेक्स्ट ट्वेंटी टू नंबर, कौन सा रंग ज्ञान प्रदर्शित करता है? नेक्स्ट ट्वेंटी थ्री नंबर, सामान्य अथवा सामंजस्यपूर्ण अवयवों की पुनरावृत्ति से उत्पन्न निरंतरता को क्या कहते हैं? नेक्स्ट आते हैं ट्वेंटी फोर नंबर, सौंदर्य क्या है? नेक्स्ट ट्वेंटी फाइव नंबर, मनुष्य अपने भावों को कला के द्वारा प्रकट करता है, यह कथन किसका है? ठीक है। नेक्स्ट ट्वेंटी सिक्स नंबर, षडंग का पहला अंग कौन सा है? नेक्स्ट ट्वेंटी सेवन नंबर, जल रंग चित्र में पोत का प्रभाव किस कागज पर अच्छा उभरता है? ठीक है, मतलब जल रंग जो हम वाटर कलर करते हैं वो किस पेपर पे सबसे अच्छे से उभर के आता है, सबसे अच्छा बनता है। नेक्स्ट ट्वेंटी एट नंबर, कर्णवत रेखाएं क्या भाव प्रकट करती है? नेक्स्ट ट्वेंटी नाइन नंबर, चित्र में दृष्टिगत भार संयोजन के किस तत्व से जुड़ा रहता है? नेक्स्ट थर्टी नंबर, किसी भी वस्तु अथवा आकृति की माप स्वतंत्र रूप से क्या कहलाती है? नेक्स्ट थर्टी वन नंबर, आकृति को रूप किससे मिलता है? किससे आकृति को रूप किससे मिलता है? नेक्स्ट थर्टी टू नंबर, आकृतियों से क्या स्पष्ट होता है?
नेक्स्ट आते हैं थर्टी थ्री नंबर, चित्र में प्रमाण, चित्र में प्राण किससे आता है? सॉरी, चित्र में प्राण किससे आता है? Next thirty four number, Vatsyayan रचित कामसूत्र की टीका में कला के षडंग का उल्लेख किसने किया? नेक्स्ट थर्टी फाइव नंबर, रस का अर्थ क्या है? नेक्स्ट थर्टी सिक्स नंबर, परिप्रेक्ष्य सिद्धांत में क्या महत्व है? नेक्स्ट थर्टी सेवन नंबर, दृश्य चित्र में परिप्रेक्ष्य से क्या स्पष्ट होता है? Next thirty eight number, Vishnu Dharmottara किससे किससे संबंधित है? नेक्स्ट थर्टी नाइन नंबर, रस सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? नेक्स्ट फोर्टी नंबर, परम पारंपरिक भारत में सॉरी पारंपरिक भारत के भित्ति चित्रों में कौन से रंग प्रयोग में आते हैं? नेक्स्ट आते हैं फोर्टी वन नंबर, जल रंगीन को जल में कितनी बार डूबा डुबाया जाता है? मतलब जल रंग को जल में कितनी बार डुबाया जाता है? नेक्स्ट फोर्टी टू नंबर, सबसे हार्ड पेंसिल कौन सी है? ठीक है, यानी सबसे कठोर पेंसिल। नेक्स्ट फोर्टी थ्री नंबर, सामान्य पेंसिल में कौन सी सामग्री उपयुक्त होती है? नेक्स्ट फोर्टी फोर नंबर, द्वितीय श्रेणी में कौन कौन से रंग आते हैं? नेक्स्ट फोर्टी फाइव नंबर, मोम का प्रयोग कर किस विधि से चित्रण कार्य किया जाता है? नेक्स्ट फोर्टी सिक्स नंबर, चिकनकारी किससे संबंधित है? नेक्स्ट फोर्टी सेवन नंबर, अरस्तु के अनुसार कला क्या है? नेक्स्ट फोर्टी एट नंबर, कला एक अभिव्यक्ति है, यह किसका कथन है? किसके द्वारा बोला गया है कि कला एक अभिव्यक्ति है? नेक्स्ट आते हैं फोर्टी नाइन नंबर, टेम्परा की शुरुआत कहाँ से हुई? नेक्स्ट फिफ्टी नंबर, फिक्सेटिव किसमें प्रयुक्त होता है? तो फ्रेंड्स ये रहा आज का फिफ्टी क्वेश्चन आंसर। ठीक है, आप अच्छे से अपना करें। और जैसा कि चैप्टर तो अब कंप्लीट हो चुका है, तो आपको कैसा लगा पढ़ के जो मैंने चैप्टर पढ़ाया है? आई थिंक आज का ये दसवां class है, ठीक है, तो ये दस दिन में आपका एक चैप्टर कंप्लीट हुआ है, तो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइए। क्योंकि फ्रेंड्स देखा जाए तो बहुत सारे लोग वीडियोस देख रहे हैं पर कमेंट बहुत कम लोगों का आता है, तो प्लीज़ कमेंट क्या कीजिए कि कैसा लगा आप लोगों को, ताकि मुझे भी, मैं भी मेहनत कर रही हूँ आप लोग को पढ़ाने के लिए, तो मुझे भी अच्छा लगा कि अगर आप लोग कमेंट करेंगे कि हाँ मैं कैसा पढ़ा रही हूँ, क्या मैं आप लोग को सही से गाइड कर पा रही हूँ कि नहीं। तो आ, आपको अच्छा लगा तो वो भी कमेंट कर सकते हैं, कुछ समझ नहीं आया, कुछ गलत लग रहा है तो आप प्लीज़ वो भी कमेंट कर सकते हैं। तो प्लीज़ कमेंट कीजिए ताकि मुझे भी अच्छा लगे।
और साथ ही और एक बात कर दूँ फ्रेंड्स की जो लोग BFA का तैयारी करना चाहते हैं, देखिए एक चैप्टर कंप्लीट हो चुका है तो प्लीज़ आप अभी से तैयारी कीजिए, क्योंकि लास्ट में फिर बहुत ज़्यादा बर्डन हो जाएगा। तो फिर आप लास्ट में सोचोगे कि सारा कुछ पढ़ ले तो पॉसिबल नहीं हो पाता है, ठीक है, कुछ ना कुछ छूट जाएगा और फिर आप एग्ज़ाम क्रैक नहीं कर पाओगे। और इस बार टाइम भी कम है और थ्योरी बहुत ज़्यादा पढ़ना होता है, ये तो अभी शुरुआत है, अभी कितना कुछ पढ़ना है, बहुत कुछ पढ़ना है आप लोगों को। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप एक्चुअल में इसकी तैयारी करना चाहते हैं, जो भी लोग हैं, तो आप प्लीज़ अच्छे से पढ़ें, जो भी मैं बता रही हूँ उसको पहले राइट कर, पहले लिख ले, उसके बाद इसे अच्छे से लर्न करें, ठीक है। क्योंकि आ, एक बार लर्न करेंगे तो ये ऐसा चीज़ है थ्योरी की भूलने वाला चीज़ है, एक बार याद करने से याद नहीं रहता। और ये हिस्ट्री की हिस्ट्री वाली चीज़ है, तो हिस्ट्री चीज़ में वैसी ही कन्फ्यूजन होती है बहुत सारी। तो इसीलिए मैं कह रही हूँ कि अभी से पढ़ें, अभी से पढ़िएगा तो फिर लास्ट में आपको रिवीजन करने का टाइम मिलेगा, तो और अच्छा से आपका जो बेस है वो और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। तो प्लीज़ फ्रेंड्स, अगर आप video देख रहे हैं तो अच्छे से देखें, अच्छे से पढ़ें और प्लीज़ लाइक कमेंट करें। और मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। और कैसा लगा वो बताएं और बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि आपको मेरे सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे लगातार, ठीक है फ्रेंड्स। फिर मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। नमस्ते।